हेलो एवरिवान वेलकम टो माई चैनल देखिए फ्रेंड्स आज मैं ओरेंज और ब्लैक में दो कलर से आपको बहुत ही प्यारा सा डौर्मेट बनाना सिखाऊंगी टेबल मैट बना सकते हो पुझाकासर बना सकते हो जो भी आपको बनाना है आप ये डिजाइन डालके बना सकते हो इसके लिए मैंने देखिए 8 नमबर की निडल्स का मैंने इसमें यूज किया है और ये देखिए ये मेरे पास फ्रेंट्स चुन्नी थी तो इतनी चोड़ी चोड़ी मैंने इसकी चुन्नी की पठियां बनाई हैं ये देखिए आपके पास चुन्नी हो साड़ी हो कोई भी कपड़े की ऐसे पतले कपड़े की पठी हो तो उसी से आप ये डिजाइन डाल के बना सकते हो तो सब सब से पहले हम इसमें फंदे डाल लेपे फंदे fence में बिलकुल यह simple तरीक्य के आपको बताऊंगे फंदे यह देखिए सबसे पहले हम इसमें एक ऐसे slip note लगा लेंगे यह देखिए थोड़ा सा इसको tight कर लेंगे अर यह साथ आठ नो दस ग्यारे और ये बार है बाराफंदे फ्रेंट्स मैंने डाल लिया इसमें अब मैं इसमें आठ फंदे बीच में ब्लेक कलर से डाल लूँगे देखिए आप इसको बिगेर नोट के भी डाल सकते हो जैसे इसको आप इसे पकड़के रखिए इप हमारा ये हो गया ये हो गये दो ये देखिए तीन चार पांच छे इसी तरीके से फ्रेंट्स मैं इसमें ये आठ फंदे डाल लूँगी दो फंदे मैं इसमें और डाल लूँगी और फिर आठ फंदे मैं इसी कलर के डाल लूँगी लेकिन हम आगे उसमें दूसरा गोला लगा लेंगे दूसरी पट्टी लगा लूँगी मैं आगे इसी पट्टी से नहीं डाल लूँगी तो मैं इसमें फंदे डाल लेती हूँ ये देखिए इसमें मैंने 23 फंदे डाल लिये हैं 28 फंदे मैंने डाल लिये हैं 12 फंदे मैंने ये डाल ले नीचे 8 मैंने ये बलेक के डाल ले और 8 मैंने उपर फिर से ओरंज के डाल ले हैं तो देखिए इस side हमारी सीधी side बनेगी यह हमारी उल्टी side है तो इसी side से हम अपना first row से ही design start करेंगे तो ध्यान से देखिए फर्स्ट वाला फंदा हम बना लेंगे यहाँ पे हम फ्रेंड्स फंदा बढ़ाएंगे यह देखिए इसको हमने एक बार बना दिया पट्टी को पीछे करेंगे इसको हम एक बार फिर से बना देंगे एक फंदे से हमने दो फंदे आपे बना लिए अब तीन बना लिए हमने देखिए चार पांच छे साथ और यह आठ एक फंदा मैं ब्लैक में कनवर्ट कर दूँगी इसको ऐसे कर लेंगे और यह देखिए यह एक फंदा मैंने ब्लैक से बना दिया अब देखिए ब्लैक के दो हो गए तीन चार पांच छे साथ आठ फंदे मैंने बना लिए अब यह एक ब्लैक का फंदा यह औरेंज में कनवर्ट हो जागा ऐसे कर लेंगे हम यह देखिए इस पर्टी को भी हम इसी के अंदरा से लपित लेंगे एक दो तेन चार पांच छे साथ यह देखिए फ्रेंट्स मेरी पट्टी यह छोटी हो गई तो दूसरी पट्टी हम इसमें जोइंट कैसे लगाएंगे देखिए यह देखिए ऐसे हम इसको लपेट लेंगे और हम अपना इसमें जोइंट लगा लेंगे यह देखिए और दो फंदे मैं पीछे इसमें छोड़ दूँगे जोइंट हमारा लग गया है अगर आपके ऐसे चुन्नी का यह कोई पीस निचे निकले तो इसको दबा देना बाद में फिनिशिंग में काट देना जोइंट हमारा लग गया है दो फंदे हमने पीछे छोड़ दिये यह देखिए सीदी साइड से अब हम जो जैसा है वैसा ही बनाएंगे फस्ट वाला उतार लिया एक बार इस रो को मैं आपको उतार के दिखाऊंगी हर बार आपने इस तरीके से बनाना है फिर इसको यह साइड हम कुछ नहीं करेंगे हम जैसे हमारे फंदे हैं वैत उतने ही रहेंगे बस खाली जिस कलर से जो फंदा हो उसी कलर से आपने बनाना है इस रो में हम कोई चेंज नहीं करते ये देखिए सारे इफंदे हमने बना लिया औरेंज कलर के अब इस पट्टी को पीछे कर देंगे देहन से देखिए और पीछे से ब्लैक लेक लेक आएंगे ऐसे क्रोस करके और अब हम आगे ब्लैक से बना देंगे अब देखिए इसको हम पीछे कर देंगे और पीछे से ओरेंज आगे लेके आएंगे हर बार आपने इसी तरीके से करना है क्रोस करना मत भूलिएगा नहीं तो हमारा बीच में गयप आजाएगा ये देखिए ये हमारा बड़ा हुआ फंदा है इसको भी बना लेंगे और किनारे वाले को हम ऐसे सिधा बनाएंगे ये देखिए पलट लेंगे फिर से देखिए इसको हम उतार लेंगे यहाँ पे फिर से हम ऐसे फंदा बढ़ा लेंगे एक के दो कर लिए इस पट्टी को भी फ्रेंड्स हम ऐसे उपर कर लेंगे और स्टार्टिंग में ही आप इसको ऐसे लपेट लीजिएगा जैसे मैंने यहां की लपेटी थी और यह एक फंदा फिर से हम ऐसे इसमें कनवर्ट कर देंगे यह देखिए इस साइड से भी ऐसे क्रोस कर लेंगे और इसमें औरंज में कनवर्ट कर देंगे औरंज के कली अब हमारी कली उपर की तरफ जाएंगे और लास्ट में दो फंदे हर बार हम पीछे इसी तरीके से छोड़ेंगे दो मैने फिर से छोड़ दिये पलट लेंगे राइट साइड से जो जैसा है इस रोग को मैं बना के कम्पलीट करूँ यह देखिए इसमें फ्रेंट्स मैंने 8 फंदे बढ़ा लिये हैं और यह देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 हमारी यह लाइन आपको दिखाई दे रही है 8 फंदे हमारे यहां पर बढ़ गए 2 मैंने आपको बढ़ा के दिखाए थे उसी तरीके से मैंने उपर इसमें फंदे बढ़ाई हैं 2-2 फंदे हमने पिछे छोड़े हैं और एक-एक फंदा हम उपर की तरफ करनवर्ट करते गई हैं तो देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आठ बार हमने दो दोप करके फंदे छोड़ दिये हैं अब देखिए हम 9 फंदा फिर से बढ़ाएंगे एक फंदे के हमने दो बना दिये आप देखिए अब तक हम फ्रेंड्स एक-एक फंदा हम कनवर्ट करते आए थे लेकिन यहाँ पे हम 2 फंदे कनवर्ट करेंगे जब 9 फंदा मैंने बढ़ाया है तो मैंने यहाँ पे 2 फंदे कनवर्ट किये अब हमारे देखिए 1,2,3,4,5,6,7,8 8 फंदे हम अपने बनाएंगे जब हम एक के कर रहे थे तो उपर से भी एक ले रहे थे नीचे से भी अब उपर से हमने दो लिये हैं तो हम नीचे से भी दो कनवर्ट करेंगे यह देखिए और यह दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे यहीं से पलट जाएंगे राइट साइड से जो जैसा है वैसा ही बना के मैं रो को कम्पलीट करूँ यह देखिए एक बार का हमारा डिजाइन कम्पलीट हो गया है जो हम उपर की तरफ ले के आए थे अब हमें इस डिजाइन को नीचे की तरफ मोड़ना है और जो फंदे फ्रेंड्स हमने यहाँ पर नो बढ़ाए थे अब हम उनको एक एक करके गटाएंगे तो ध्यान से देखिए यह देखिए दो में निटल डाली दो का एक कर दिया या आप यहाँ जैसे हमने बढ़ाए थे वैसे भी आप कर सकते हो यह फस्ट वाला उतार के और आप यहाँ से अंदर से जैसे हमने फंदा बढ़ाया था यह देखिए दो का एक कर दिया ध्यान से देखिए और इसमें हमने यहाँ पे दो फन दे लिये थे तो हम इसमें स्टार्टिंग में दो फन दे ही इसमें हम एड़ कर लेंगे अब नीचे की तरफ हम आएंगे उपर से नीचे की तरफ यह देखिए और दो फन दे हम नीचे से ले लें क्योंकि हमारे देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे आठ फन दे हम यह लेके चले थे तो दो हम नीचे से ले लेंगे वे दो फन दे हमारे बच गए यह हम बना लेंगे और दो फंदे जो हम अब छोड़ते आई हैं, अब हम इनको इसमें दो दो फंदे एड़ करेंगे, यहीं से मुड़ जाएंगे, इस साइड से जो रो जैसी है, हम वैसा ही इसे बना के कम्पलीट करेंगे, यह देखिए, इस तरह से हमारे डिजाइन की लुक आई है, बिल्कु पर फंद वाला उतार लिया, और फिर से हमने अपना दूसरा फंदा गटा दिया, जितने भी फ्रेंट साइड बढ़ा उतने यहाँ आपने गटाने है, देखिए, अब हम एक यी बार हमने यहाँ पे दो फंदे लिये थे, तो हमने वो दो फंदे ले लिये, अब हमने एक- पंदा ही हम इसमें कनवट करेंगे, यह देखिए, फिर से मैं इसमें जोइंट लगाऊंगी, यह मेरी चुन्नी है, अगर आप साड़ी से बनाऊंगे, तो साड़ी की लंबी-लंबी पटियां बनती हैं, यह देखिए, और एक हम इसमें से ले लेंगे, यह देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और एक नीचे से लेंगे, आठ, आठ फंदे ही हम यह लेके नीचे से उपर आए थे, अब उपर से नीचे चलेंगे, आप देखिए, आगे हमारी ओरेंज पटि है, एक, दो, तीन फंदे हैं, दो हम आगे से लेंगे, क्यूंकि हमने दो दो फंदे छोड़े थे तो दो लेंगे गैप बरने के लिए एक फंदा बीच में से उठाएंगे और इसके साथ दो का एक कर देंगे दो का एक करना मत भूलिएगा नहीं तो हमारे फंदे याँ पर बढ़ जाएंगे बना लिए दो फंदे और यहीं से हम वापस मुड़ जाएंगे राइट साइड से जो जैसा है मैं वैसा ही बना लूँगी एक बार और दिखाऊंगी मैं आपको यह देखिए अब हमारे शेप दिखाए देने लगी है एक बार फिर से देखिए फ्रेंड्स फिर मैं इसको पुड़ा सा बना के आपको दिखाऊंगी यह हमारा तीसरा फंदा हमने इसमें गटा लिया यह देखिए और एक फंदा हम इसमें एड कर लेंगे यह देखिए यह हमारे बलेक वाले साथ फंदे रहे गए तो एक हम इसमें नीचे से ले लेंगे इसी तरीके से आपने बनाना है पहले हम उपर की तरफ आई थे अब हम नीचे की तरफ हमारी कली नीचे की तरफ जाएगी एक हमने इसमें से ले लिया यह देखिए ये अब यहाँ पे हमारे चार फंदे हो गए फिर से हम एक फंदा बीच में से उठाएंगे गैप खतम करेंगे और यही से वापस है मुड़ जाएंगे इसी तरीके से फ्रेंट्स मैं इसे थोड़ा सा बना लेती हूँ देखें उपर से भी हमारी शेप बनी स्टार्ट हो गई है और अंदर से भी यह देखें अब यह हमारा नीचे की तरफ आएगा तो मैं यह दो दो करके सारे फंदे इसमें एड़ कर लूँगे और उपर से एक फंदा मैं कम करूँगे और इसमें से हम अपना नीचे की तरफ कर्णवर्ट करते जाएंगे तो मैं इसे बना लेती हूँ यह देखिए यह ऐसे इसकी शेप आई है एक फंदा हमारा अभी इसमें बचा हुआ है और देखिए दो फंदे मेरे लास्ट में बचे हुए है तो लास्ट का हम कैसे करेंगे यह देखिए नौ फंदा भी हमने घटा लिया अब देखिए दो तीन चार पांच छे साथ और एक आगे से ले लेंगे आठ आठ हमारे यह हुवे अब देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ और एक आगे से ले लेंगे आठ आठ हमने यह डाल ले थे आठ हमने यह डाल ले थे सोला फंदे हमारे यह हो गए अब देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और बारा यह देखिए पूरे फंदे हमारे हो गए जितने हमने डाल ले थे लास्ट में भी देखिए हम यहाँ पे गैप के लिए फंदा उठा लिया दोगा एक कर देंगे यह देखिए एक बार का फ्रेंड्स हमारा डिजाइन बनके बिल्कुल कम्प्लीट हो गया है राइट साइड से इस रोको में इसी तरीके से जो जिस कलर का है बना के मैं इसे कम्प्लीट करूँगी यह देखिए फ्रेंड्स एक बार का हमारा डिजाइन बनके complete हो गया है यह देखिए बहुत ही finishing के साथ हमारे किनारे की किनारी बनी है देखिए बहुत ही finishing के साथ अब देखिए हम अगली उसकी starting कर देंगे कली की starting कर देंगे तो कैसे करेंगे वो इफंदे वो इफंदे जो हमने फंदे डाल ले थे 12 आठ और 8 ये देखिए अब फिर से हमने इस डिजाइन को अब हमारा ऐसे फंद कहिए अब हमने इसको ऊपर की तरफ लेके जाना है जैसे हम ये लेके गई थे उपर की तरफ तो कैसे लेके जाएंगे फिर हम यहाँ पे फंदा बढ़ाएंगे जैसे हमने निचे से स्टार्टिंग की थी फर्स्ट रो से यह देखिए एक फंदा हमने यहाँ पे बढ़ा लिया एक फंदे से हमने दो बना दी एक फंदा बढ़ गया पट्टी को अपनी तरफ करेंगे यह देखिए और गटाएंगे तब भी जब गटाएंगे तो हमारा एक इसमें नीचे की तरफ जाएगा और जब हम बढ़ाएंगे तो एक हमारा ये इसमें कनवर्ट हो जाएगा ये देखिए ब्लैक उपर की तरफ आएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ फंदे हम ब आठ, आठ फंदे ही रखेंगे हम अपने एक हम इसमें कनवर्ट करतेंगे और अब देखिए नीचे के फंदे हम दो फंदे नीचे से छोड़ देंगे जैसे हमने स्टार्टिंग में छोड़े थे दो, दो फंदे छोड़ते हुए उपर की तरफ जाएगे ये फिर से हमने छ बिलकुल जब आप लास्ट फंदा बढ़ाओ, फ्रेंड्स, जितने भी आपने फंदे बढ़ाने हैं, मैंने जब इसमें लास्ट का फंदा बढ़ाया था, बिलकुल उपर का नोवा फंदा बढ़ाया था, तो मैंने यहां पे 2 कनवर्ट किये थे, इस चीज का आप द्यान गई गये बहुत ही अच्छा इसमें स्टार बनेगा तो मैं इसे complete कर लेती हूं फिर दिखाऊंगे इसकी कैसी लुक आई है बूरा final करके मैं आप आपको दिखाऊंगे यह देखे फ्रेंट्स मैंने इसे बना के complete प्लीट कर लिया है बहुत ही प्यारी इसकी शेप आई है आप इसको अपनी पसंद से किसी भी कलर में बनाईए बहुत ही सुंदर डिजाइन है ये और बनाने में बहुत ही आसान है पुजाकासन बनाओ तो बीच में फ्लावर आप मत लगाईए तो फ्रेंड्स आपको डिजा लाइक कर लिजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नैट जाइन के साथ थैंक यू